हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? मैं Ankit Goyal और स्टूडेंट्स आज आप मेरे साथ स्टार्ट करेंगे one of the most important topic of FOI mutual fund. देखिए, MUTUAL FUND हमारे एग्जाम के लिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही ये हमारी रियल लाइफ में आने वाली इन्वेस्टमेंट के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो देखिए, जब मैं आपको MUTUAL FUND पढ़ाऊंगा तो MUTUAL FUND आपको बुक के साथ-साथ रियल लाइफ में भी बताऊंगा कि MUTUAL FUND रियल लाइफ में कैसे वर्क करता है और क्यों आजकल हम सभी बात करते हैं MUTUAL FUND की बेस्ट इन्वेस्टमेंट वही है। MUTUAL FUND के बारे में स्टार्ट करने से पहले हमें जरूर जानना होगा कि MUTUAL FUND कोई शेयर होता है या क्या होता है। तो मैं आपको बता देता हूं, MUTUAL FUND कोई शेयर नहीं होता है। हम लोग बहुत गलत इंटरप्रिटेट करते हैं शेयर्स और MUTUAL FUND के बीच में। शेयर्स एक कंपनी की एक, एक पोजीशन होती है, एक शेयर्स होता है जो कंपनी अपने राइट्स इशू करती है शेयर होल्डर्स के रूप में, अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट पब्लिक को। बट MUTUAL FUND कोई कंपनी का शेयर नहीं होता, ना आपको किसी कंपनी के राइट्स मिलते हैं। MUTUAL FUND एक यूनिट होता है जो हमें मार्केट में परचेज करना होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपना MUTUAL FUND। आज का टॉपिक है हमारा MUTUAL FUND। आज का टॉपिक है हमारा MUTUAL FUND। देखिए, पहले तो MUTUAL FUND है क्या। एक कंपनी है, मान लो ए बी सी लिमिटेड एक कंपनी है। बहुत सारे अलग-अलग इन्वेस्टर्स हैं जो मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं, जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। कहां पर? मार्केट में। मार्केट का मतलब होता है शेयर्स और एफडीज कह सकता हूं या फिर बॉन्ड कह सकता हूं। एफडीज में लगाना चाहते हैं या बॉन्ड में लगाना चाहते हैं। मतलब जो भी इन्वेस्टर अपना पैसा मार्केट में लाना चाहता है for the future benefits purpose, मतलब चाहे वो इंटरेस्ट का हो या डिविडेंड का हो या शेयर प्राइस इंक्रीज का हो, वो पैसा लगाना चाहता है। और हम अपनी मनी के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, देखिए मेरी मनी के ऊपर हम जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, पहले मैं आपको बता रहा हूं MUTUAL FUND का कॉन्सेप्ट क्या है पहले उसको समझेंगे, और MUTUAL FUND से पहले हमें अपना इन्वेस्टमेंट का कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी है। मैंने आपको बता दिया है, मैं बच्चों को सिर्फ और सिर्फ बुक लाइफ नहीं पढ़ाता हूं, मैं बच्चों को बुक लाइफ के साथ-साथ रियल लाइफ भी बताना चाहता हूं, क्योंकि उनको रियल लाइफ भी काम आनी है आगे जाके, रियल लाइफ ही एक्चुअली काम आनी है। तो अच्छा पहले समझेंगे, मेरे पास कुछ पैसा है, सपोज करो मेरे पास एक लाख रुपए है और ये एक लाख रुपए मैं मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहता हूं, तो आई हैव टू ऑप्शन। एक होता है रिस्क फ्री ऑप्शन, एक होता है रिस्की ऑप्शन। रिस्की ऑप्शन होता है मेरे पास एक कॉन्सेप्ट। रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो मेरे पास दिखता है सिर्फ बैंक, या फिर आप कह सकते हो पीपीएफ हो गया, या आप कह सकते हो एलआईसी हो गई, मतलब कोई ऐसा सोर्स जिसके अंदर आपको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ या फिर कम से कम ये श्योरिटी के साथ कि आपका पैसा फ्यूचर में इन्फ्लेट ही होगा, क्यों ना कम हो, इसे कहते हैं हम रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट। समझ में आ गया? ये मैंने सिर्फ दो लिखे हैं, इसके अंदर बहुत सारे आते हैं। एटी, एटी सी की डिडक्शन के बारे में हमें पता ही है, हम सब इनकम टैक्स पढ़ चुके हैं। और ये है बैंक। बैंक के अंदर अगर मैं पैसा इन्वेस्ट करता हूं तो मुझे पता है बैंक वाले चाहे छह परसेंट का इंटरेस्ट दे, सात परसेंट का दे, आठ परसेंट का दे, मुझे इंटरेस्ट मिलेगा और मेरा पैसा फ्यूचर में इन्फ्लेट होगा, कम होगा कोई बात नहीं। दूसरा ऑप्शन होता है रिस्की ऑप्शन। रिस्की ऑप्शन आता है मेरा शेयर बाजार, शेयर मार्केट जिसे हम कहते हैं, जिसके अंदर आप निफ्टी और सेंसेक्स, जिसके अंदर निफ्टी और सेंसेक्स की हम बात करते हैं। ये हमारा एक इन्वेस्टमेंट के अलग-अलग सोर्स होते हैं जहां पर हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं। मैं उन पर्सन की बात नहीं करूंगा जो कहते हैं जी मैंने पैसा दे दिया ब्याज पे बारह परसेंट पे, पंद्रह परसेंट पे, अठारह परसेंट पे मैंने लोगों को इंटरट्रेड कर दिया है। मैं उनकी बात नहीं करूंगा। इन्वेस्टमेंट मैं वो मान रहा हूं जो मैं, जिसका मेरे पास कोई एक, एक रिकॉर्ड होगा, रिकॉर्ड इन द सेंस जिसका मेरे पास कोई प्रूफ होगा। बैंक में अगर एफडी बनाई तो मुझे एफडी मिल जाती है, बॉन्ड मिल जाता है। शेयर्स करे हैं तो मेरे अकाउंट में उसकी एंट्री हो जाती है, मेरे को श-, मेरे अकाउंट में डीमेट में या मेरे ट्रेडिंग अकाउंट में शेयर्स ट्रांसफर हो जाते हैं। ठीक है, ऐसे ही जिसका मुझे रिकॉर्ड होता है मैं उनकी बात करूंगा। तो जो इन्वेस्टर है उसके पास अलग-अलग ऑप्शन होते हैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए।
लेकिन अब मैं बीइंग अ इन्वेस्टर या आप बीइंग अ इन्वेस्टर की बात करेंगे, आपके पास एक लाख रुपए है तो आप इधर इन्वेस्ट करना चाहेंगे या इधर इन्वेस्ट करना चाहेंगे, तो आपकी मैक्सिमम कोशिश रहेगी आप रिस्क फ्री में जाएं, कम मिल जाए अच्छा मिल जाए, कम खा लूंगा अच्छा खा लूंगा, हमारी तो वैसी भी ये सोच रहती है। लेकिन यहां पर क्या है, रिस्की। अगर रिस्की इन्वेस्टमेंट कोई करना ही नहीं चाहेगा तो शेयर्स बाजार में हम लोग पैसा लगाते क्यों हैं? इतना लाखों करोड़ों रुपए का ट्रेड हो जाता है एक महीने के अंदर, एक दिन के अंदर, शेयर बाजार के अंदर, कि बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा अमाउंट ट्रेड होता है शेयर मार्केट के अंदर। वो इतना अमाउंट जो ट्रेड किया जा रहा है वो सब रिस्की तो है। हमें क्या पता मैंने अभी शेयर परचेज किया वो अभी ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, वो तो ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी, that is risk. लेकिन ये ऊपर नीचे नहीं जाएगा, ये सिर्फ ऊपर जाएगा, स्लो जाएगा लेकिन ऊपर जाएगा। तो रिस्की भी हम ऑप्ट करते हैं क्योंकि, अब रीजन समझना क्योंकि क्यों है ये, इस इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो रिटर्न रेट है वो हायर और लोअर दोनों हो सकता है as compare to this investment. इसके अंदर मुझे पता है 6.5% का इन्फ्लेशन आएगा, तो मुझे यह बात पता है कि मेरा एक लाख रुपए एक साल के बाद एक लाख छह हजार पांच सौ रुपए होगा। यह फिक्स्ड इन्फ्लेशन है, इसलिए रिस्क फ्री है। लेकिन यहां पर रिस्की है, एक लाख रुपए अगले साल एक लाख बीस हजार भी हो सकता है, अगले साल अस्सी हजार भी हो सकता है और अगले साल डेढ़ लाख भी हो सकता है। मतलब वन लाख रुपीस जो है वो मेरा one lakh fifty thousand, two lakh तक भी जा सकता है। इतना इन्फ्लेशन हो सकता है। तो मैं तो चाहूंगा ना रिस्क कोई बात नहीं, ऊपर नीचे तो किस्मत कहते हैं हम, किस्मत है। अब वो किस्मत के साथ हम हाई में भी जा सकते हैं और लो में भी जा सकते हैं। अब मुझे किस शेयर में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए मुझे ये नहीं पता है, इसके लिए क्या करूं? क्या मैं मार्केट में इतना स्टडी कर सकता हूं कि मुझे ये शेयर लेना है और ये नहीं? मैंने रिलायंस कंपनी के शेयर लिए और मेरे रिलायंस कंपनी के शेयर मार्केट में डाउन आ गए। इंडिया की बेस्ट कंपनी मानी जाती है रिलायंस, रिलायंस के शेयर भी डाउन आ गए। तो मैं किसी शेयर्स के ऊपर कैसे ट्रस्ट कर सकता हूं? आप सभी ने देखा होगा पंजाब नेशनल बैंक, अभी रिसेंटली एग्जांपल आपको दे रहा हूं, पंजाब नेशनल बैंक का एक शेयर ढाई सौ रुपए का था, टू फिफ्टी का था अप्रोक्स। जैसे ही नीरव मोदी का कांड हुआ, शेयर प्राइस आज आप चेक करके देख लेना, अगर आप में से कुछ स्टूडेंट अगर शेयर मार्केट में थोड़ी सी नॉलेज रखते हैं तो आज का प्राइस शेयर मार्केट में अप्रोक्सीमेट सौ, एक सौ पांच रुपए का चल रहा है। अब आप समझ लो कि एक सेकंड में मेरी शेयर मार्केट के अंदर या एक महीने में मेरी शेयर मार्केट का प्राइस 60-70% डाउन हो गया। पंजाब नेशनल बैंक कितना अच्छा, कितना अच्छा बैंक चल रहा था, कितना अच्छा शेयर प्राइस चल रहा था, इन्फ्लेट हुआ जा रहा था लगातार। एक, एक छोटे से कांड ने, छोटा सा नहीं बोलूंगा सॉरी, एक कांड ने उसका शेयर प्राइस 60% डाउन कर दिया। अब आप देख सकते हैं उस चीज को, रिस्क के साथ रिटर्न भी है तो रिस्क भी बहुत ज्यादा है। तो ये MUTUAL FUND क्या है, ये तो मैंने आपको बता दिया, मार्केट का सिनेरियो बता दिया कि मार्केट क्या चीज होती है, मार्केट का अपना पोर्टफोलियो क्या होता है, इन्वेस्टर की सोच क्या होती है। अब मैं इन्वेस्टर बन रहा हूं, मेरे को नहीं पता है कि मुझे किस शेयर्स में पैसा लगाना चाहिए और मैं चाहता हूं कि मैं यहां से भी कुछ इनकम अर्न करूं और यहां से भी कुछ इनकम अर्न करूं। अब अलग-अलग सोर्स से मुझे इनकम अर्न करनी है तो अलग-अलग सोर्स से इनकम अर्न करूंगा कैसे? मैंने एक कंपनी के MUTUAL FUND परचेस कर लिए। याद रखना MUTUAL FUND शेयर नहीं होता है, ये याद रखना है आपने। मैंने एक कंपनी के MUTUAL FUND परचेस कर लिए, वो कंपनी MUTUAL FUND इशू कैसे करती है, वो कंपनी का MUTUAL FUND होता क्या है, अब वो समझाता हूं मैं आपको। तो देखेंगे यहां हम बात करेंगे MUTUAL FUND की। MUTUAL FUND के अंदर हम लोग इन्वेस्टमेंट करते कैसे हैं, और MUTUAL FUND भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। पहले आपको मैं एक टाइप का MUTUAL FUND बता रहा हूं और इसी के कंटिन्यूटी में दूसरी टाइप भी बता दूंगा। तो ध्यान से समझेंगे, MUTUAL FUND के बेनिफिट्स मैं आपको पहले बता रहा हूं, समझना ध्यान से। यहां पर मेरी कंपनी है एबीसी लिमिटेड, जैसे मैंने अभी आपको बताया एबीसी लिमिटेड मेरी कंपनी है और बहुत सारी पब्लिक, कंपनी कभी भी खुद अपना सारा पैसा MUTUAL FUND में नहीं लगाती है। हम पब्लिक का पैसे को इकट्ठा करते हैं और फिर उसको MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करते हैं, और अपना भी, कंपनी अपना भी बहुत सारा पैसा MUTUAL FUND में जरूर लगाती है। अब ये MUTUAL FUND है क्या, जरा वो समझते हैं। एबीसी लिमिटेड है जो कंपनी आज मार्केट में एक करोड़ रुपए इन्वेस्ट करना चाहती है। एक करोड़ बता रहा हूं, थोड़ा छोटा अमाउंट बता रहा हूं, बट कोई बात नहीं, समझना एक करोड़ से एक करोड़ रुपए इन्वेस्ट करना चाहती है। अब कंपनी के ऊपर भी प्रेशर है कि उसका फंड मार्केट में डाउन ना आए, पहली चीज। दूसरा, कंपनी के ऊपर प्रेशर है कि कंपनी जिन लोगों का पैसा इन्वेस्ट कर रही है वो डाउन ना आए। तो रिस्क मेरे साथ, मेरे साथ साथ मुझे उन लोगों का भी है, उन इन्वेस्टर्स का भी है जिन लोगों ने भरोसा करके मुझे पैसा दिया है। और याद रखना, एक बात मैं आपको बता देता हूं, मेरा एक एग्जाम्पल बहुत बहुत फेमस है, आपको भी मैं बता देता हूं, वो सुन, समझेंगे हम उसे।
गुडविल का एक एग्जांपल दे रहा हूं, उसके बाद यहां पे शुरू करूंगा। पहले गुडविल का एक एग्जांपल समझ लो। मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई दो फ्रेंड्स हैं, बेस्ट फ्रेंड है, बचपन के बहुत अच्छे फ्रेंड है। मिस्टर एक्स को दस हजार रुपए की जरूरत है, उन्होंने मिस्टर वाई से बोला कि मुझे दस हजार रुपए दे दो। मिस्टर वाई ने बोला कोई बात नहीं यार ले ले, सिर्फ ये बता दे मुझे पैसे कब देगा। तो मैंने बोला, मिस्टर एक्स ने बोला कि मैं तेरे को यार इस महीने की तीस तारीख को पैसे दे दूंगा। मिस्टर एक्स ने बोला कोई बात नहीं, मिस्टर वाई ने बोला कोई बात नहीं ले ले। तीस तारीख आ गई। अब मिस्टर वाई को कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये बात लग रही होगी कि आज मिस्टर एक्स मुझे मेरे पैसे वापस दे देगा। तीस तारीख बीत गई, वाई ने भी अभी कुछ नहीं बोला, एक्स ने भी कुछ नहीं बोला। पांच तारीख आ गई है, मिस्टर वाई ने मिस्टर एक्स को कॉल किया कि यार वो तेरे को मेरे पैसे देने थे, जरूरत है मुझे, वो पैसे दे दे। मिस्टर एक्स ने बोला यार कि पांच दिन और रुक जा, दस तारीख को बिना कहे तेरे पैसे दे दूंगा। दस तारीख आ गई, मिस्टर वाई को अब तो पक्का पता है कि मिस्टर एक्स पैसे दे देंगे। मिस्टर वाई को पैसे आज भी नहीं मिले। देखो मिस्टर वाई आप बन जाना और मिस्टर एक्स मैं बन रहा हूं। अगर मैं आपके वो पैसे नहीं दे रहा हूं कहने के बाद, तो ध्यान रखना आपके ऊपर क्या बीत रही होगी। अब आगे चलते हैं। अब आ गई पंद्रह तारीख। मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई को फोन किया कि यार मिस्टर वाई, यार मैं तेरे को पैसे जो है ना पक्का तीन दिन में दे दूंगा, बात हो गई है, तीन दिन में मेरे पैसे आ जाएंगे। अठारह तारीख भी बीत गई, बीस तारीख हो गई। बीस तारीख को मिस्टर एक्स आते हैं मिस्टर वाई के पास और उनके पैसे उनको वापस दे देते हैं। वो दस हजार रुपए लिए थे, वो वापस दे दिए। अब एक बात बताओ, मैंने प्रॉमिस किया था तीस तारीख को देने को, उसके बाद मैंने दस तारीख प्रॉमिस किया, फिर मैंने अट्ठारह तारीख प्रॉमिस किया, अब मैंने बीस तारीख को आके पैसे दिए हैं। आप अगर मेरी जगह हो, मतलब आप वो मिस्टर वाई हो और मैं वो मिस्टर एक्स हूं, नेक्स्ट टाइम मैं आपसे दो हजार रुपए लेने आऊंगा, आप मुझे पैसे देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे, होते होंगे तब भी नहीं देंगे, चाहे कितना ही अच्छा दोस्त हूं, क्योंकि मैंने टाइम पर आपकी पेमेंट प्रॉमिस करने के बाद नहीं दी। इसका मतलब क्या हुआ, मेरी मार्केट में गुडविल जो है वो खत्म हो गई, और जिसकी मार्केट में गुडविल नहीं होगी उसको मार्केट में फंड नहीं मिलेगा, ये याद रखना। समझ में आ रहा है मेरा पॉइंट जो मैं बोलना चाहता हूं? अगर मिस्टर एक्स ने मुझे कहा होता या मिस्टर एक्स ने मुझे कहा कि मैं आपको तीस तारीख को पैसे दे दूंगा, और वो उनतीस या तीस तारीख को आता और कहता ये लो जी आपके पैसे आपने मुझे दिए, thank you, तो नेक्स्ट टाइम अगर मैं आपसे पचास हजार रुपए भी मांगता तो आप मुझे दे देते, क्योंकि आपको पता होता कि मैं टाइम का पंचुअल हूं, जब कहूंगा जब पैसे दूंगा। समझ में आ गया? तो ये होती है गुडविल। सिर्फ टाइम पर पेमेंट देना और टाइम पर पेमेंट ना देना से मार्केट में गुडविल बनती और बिगड़ जाती है। और याद रखना, जिसकी मार्केट में गुडविल बिगड़ गई, किसी भी कंपनी की हो, क्या क्यों ना हो, किसी भी कंपनी की हो, उस कंपनी को मार्केट में फंड नहीं मिलेगा।
समझ में आ गया होगा। MUTUAL FUND में क्या है, पब्लिक ने हजारों हजारों पब्लिक ने किसी एक कंपनी पर ट्रस्ट किया और उसको पैसा दे दिया कि आप हमारा पैसा इन्वेस्ट कीजिए, हमें आपसे उम्मीद है कि आप हमारे पैसे को ग्रोथ के साथ ऊपर की तरफ लेके जाएँगे, ग्रोथ के साथ। इस कंपनी के ऊपर कितना प्रेशर होगा समझो, इस एबीसी लिमिटेड के ऊपर एक करोड़ रुपए जो लोगों ने उसको दिया है उसकी लायबिलिटी बन गई उस पैसे को ऊपर लेके जाना। और मिस्टर एबीसी जो कंपनी एबीसी है वो कंपनी अपने इस फंड को ऐसी जगह इन्वेस्ट करना चाहेगी जिसमें कंपनी के इन्वेस्टर जितने भी होंगे उनका पैसा ना डूबे या कम तो ना हो। तो क्या करती है कंपनी, इस इन्वेस्ट, इस इन्वेस्टमेंट को किसी एक शेयर में नहीं लगाएगी वो। मान लो एग्जांपल दे रहा हूं, उस कंपनी ने 40% पैसा तो लगा दिया बॉन्ड में, 40% पैसा लगा दिया मतलब 40 लाख रुपीस तो उसने लगा दिया बॉन्ड के ऊपर, क्योंकि ये हो गया रिस्क फ्री, ये हो गया रिस्क फ्री। अब बच गए रिमेनिंग के 60%। 60% का मतलब हो गया, ये हो गया 60 लाख रुपीस। अब इस 60 लाख रुपीस का क्या करेगी कंपनी, इस 60 लाख रुपीस को अलग-अलग, और ये जो बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड भी अलग-अलग, जैसे कि इसमें होते हैं किसी प्राइवेट कंपनी के बॉन्ड हो सकते हैं, इस बॉन्ड में किसी गवर्नमेंट कंपनी के बॉन्ड हो सकते हैं, इसी इसमें कंपनी किसी एफडी में इन्वेस्ट कर सकती है। समझ में आ रहा है? ये इन्वेस्टमेंट है जिसके ऊपर मुझे पता है फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न मुझे मिलेगा ही मिलेगा, ताकि कम से कम इन्वेस्टर को कुछ तो इन्फ्लेशन जरूर दिखे। समझ में आ गया? MUTUAL FUND समझा रहा हूं, आगे जाके आपकी रियल लाइफ में बहुत काम आने वाला है। हर टीवी चैनल पे देख लो आप, न्यूज चैनल पे देख लो आप, अ, रेडियो पे सुन लो, एफएम पे सुन लो, किसी नॉर्मल पर्सन से सुन लो, हर जगह बोलते हैं MUTUAL FUND सही है यार। वो सही क्यों है वो मैं आपको बता रहा हूं कि कंपनी की पोर्टफोलियो जो बनाती है वो पोर्टफोलियो क्या होता है। पोर्टफोलियो का मतलब होता है मेरा अपना एक सिनेरियो बनाया हुआ है मैंने कि मेरे को अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है तो करनी कैसे है। ये वो सिनेरियो समझा रहा हूं मैं आपको कि कंपनी क्या सोच के बनाती है और MUTUAL FUND बनता कैसे है। बेटा आने वाले लाइफ, आने वाले टाइम में ये आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आप सभी ने करनी है, आप सब सिक्स सेमेस्टर के हैं और इसके बाद आप सबने मार्केट में जाके अर्न भी करना है और इन्वेस्टमेंट भी करनी है। अब आगे आते हैं, ये जो 60% हमने इन्वेस्ट किया है, इस 60% का मतलब 60 लाख रुपीस को भी मैं एक जगह इन्वेस्ट नहीं करूंगा, इसको भी मैं बहुत सारे अलग-अलग, अभी मैंने सिर्फ 6 लिखे हैं, आपको 6 बता रहा हूं। कंपनी इनको 6, 7, 8, 10, 12 जो कंपनी का अपना एक पोर्टफोलियो होगा उसके अकॉर्डिंग चलेगी। मैं आपको इतने बता रहा हूं। मैंने कुछ शेयर्स इन्वेस्ट कर दिया, कुछ अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया एसबीआई, एसबीआई शेयर्स में, याद रखना। कुछ कर दिया मैंने रिलायंस के अंदर, कुछ कर दिया मैंने एनटीपीसी के अंदर, कुछ कर दिया मैंने आरईसी के अंदर, कुछ कर दिया मैंने एचडीएफसी में, और कुछ पीएनबी में। ये कंपनी की एक जो सिनेरियो है, कंपनी ने इस 60 लाख रुपए को इस इस अलग-अलग कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्ट कर दिया। समझ में आ गया? 40 लाख को तो कंपनी ने 1 2 3 इन ऐसी जगह इन्वेस्ट कर दिया, और भी हो सकती है जिसमें फिक्स्ड इनकम हो, और रिमेनिंग के जो 60 लाख बचे थे उसको कंपनी ने ऐसे इन्वेस्ट कर दिया। अब इतनी इन्वेस्टमेंट करने के बाद आप एक बात खुद सोचो कि अगर मैं बता रहा हूं पंजाब नेशनल बैंक का पैसा कम हो रहा है तो रिलायंस का पैसा तो बढ़ रहा है यार, आरईसी गवर्नमेंट का शेयर है, पैसा बढ़ रहा है, एनटीपीसी, एसबीआई सबसे ज्यादा ग्रोथ हो रहा है, ये देखो एक शेयर कम हुआ, एचडीएफसी बहुत अच्छा ग्रोथ हो रहा है, एक शेयर कम हुआ 5 शेयर बढ़ गया। हो सकता है मैं कहता हूं चलो ये एनटीपीसी भी चलो डाउन कर देता हूं, एनटीपीसी डाउन हो गया, बाकी 4 शेयर तो बढ़ रहे हैं, प्लस ये इन्वेस्टमेंट पे फिक्स्ड रिटर्न मिल रही है। मतलब अल्टीमेटली आपके शेयर का या आपके जो MUTUAL FUND का जो प्राइस है वो बढ़ रहा है, प्लस फिक्स्ड इनकम भी आ रही है। जब मेरे पास ऐसे करके इनकम्स आती है अलग-अलग सोर्स से, अलग-अलग उससे मेरे पास पैसा बढ़ रहा होता है, तो इसका मतलब मेरा MUTUAL FUND ग्रोथ कर रहा है। और क्योंकि यहां पर रिस्क, अब बोलते हैं MUTUAL FUND में रिस्क कम है, रिस्क कम इसीलिए तो है क्योंकि मैंने पैसा एक जगह लगाया ही नहीं है। अरे किसी एक कंपनी का पैसा डाउन हो जाएगा, दो का डाउन हो जाएगा, बाकियों का तो उठेगा। अगर उसके बाद भी अगर घट गया तो इनका पैसा तो बढ़ेगा। कहीं ना कहीं मुझे लॉस होने के चांसेस कम है, इन्फ्लेशन होने के चांसेस। अगर मैंने यहां पर 40% पैसा लगा रखा है तो नो डाउट मेरा ग्रोथ के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। ये तो ग्रोथ होगी, लेकिन ये तो कम है ना परसेंटेज, यहां पे 7% की ग्रोथ है, यहां पर हो सकती है 70% तक ग्रोथ। अगर मैं ये 40% भी यहां पे लगा दूंगा तो मेरी ग्रोथ तो ये भी 7 से 70 हो जाएगी, तो मेरा पैसा और ग्रोथ में आएगा, लेकिन रिस्क कितना बढ़ जाएगा क्योंकि सारा पैसा शेयर्स में हो जाएगा। इसीलिए कंपनी MUTUAL FUND को परचेस करने के लिए या MUTUAL FUND बनाने से पहले अपने इन्वेस्टमेंट को अलग-अलग जगह करती है, कुछ पैसा इसमें, कुछ पैसा इसमें, और उसके बदले जैसे अब ऊपर देखो एक बार, यहां पर ये है, क्या है यहां पर 1 करोड़ रुपए है। ध्यान से समझना नीचे जो मैं बता रहा हूं, कंपनी ने 1 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर दिए हैं इन सभी सोर्स में जो मैंने लिखे हैं, और इसके बदले कंपनी ने यूनिट्स इशू कर दिया है। यूनिट्स याद रखना, MUTUAL FUND को यूनिट कहते हैं, और यूनिट को एक्चुअली हम कंसीडर करते हैं एनएवी से। किससे करते हैं? एनएवी। एनएवी होता है नेट एसेट वैल्यू, इसको हम लिखेंगे नेट एसेट वैल्यू। क्या लिखेंगे? नेट एसेट वैल्यू, एनएवी, याद रखना। मतलब कंपनी ने इस एक करोड़ की यूनिट इशू कर दी। जब कंपनी ने इस एक करोड़ की यूनिट इशू करी तो कंपनी ने at the rate of ten के अकॉर्डिंग करी, मतलब कंपनी ने दस लाख यूनिट इशू कर दी। अब दस लाख से क्या होगा? जितनी जितनी मनी आप इन्वेस्ट करेंगे, आप एक इन्वेस्टर हैं, आपने मान लो एक हजार रुपए इन्वेस्ट किया, सिर्फ एक हजार रुपए, तो मैं आपको दस रुपए के अकॉर्डिंग कितनी यूनिट दे दूंगा? आपकी इन्वेस्टमेंट है एक हजार रुपए की और एक यूनिट है दस रुपए की, तो डिवाइडेड बाय टेन कर दिया, मैं आपको हंड्रेड यूनिट दे दूंगा। ये हंड्रेड यूनिट, और याद रखना ये हंड्रेड यूनिट निकालना आपको पेपर में आएगा, मैं आपको पहले ही बता दूंगा पेपर में क्या आएगा, उसको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। मुझे पता है, मुझे सर ने बताया है कि आप जो बुक यूज करते हैं वो करते हैं विनीता त्रिपाठी की, डॉक्टर विनीता त्रिपाठी की आप बुक यूज कर रहे हैं। मैं आपको डॉक्टर विनीता त्रिपाठी से ही करा रहा हूं आपका टॉपिक, ठीक है। कुछ बच्चों के पास अगर आरपी रुस्तगी है तो वो आरपी रुस्तगी का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, आरपी रुस्तगी का भी यूज कर सकते हैं, और विनीता त्रिपाठी तो आप लोगों के पास है ही, तो जिसके पास जो भी बुक होगी वो यूज कर सकता है। विनीता त्रिपाठी के अंदर कॉन्सेप्ट थोड़े ज्यादा दे रखे हैं जो आपके पेपर में भी नहीं आते, ये भी मैं आपको बता रहा हूं, वो आपके पेपर में भी नहीं आएंगे, ठीक है। जो आरपी रुस्तगी के अंदर है उसके अंदर कॉन्सेप्ट थोड़े कम दे रखे हैं और वो ज्यादा पेपर में आते हैं, बट बुक गलत नहीं है डॉक्टर विनीता त्रिपाठी की बुक बहुत अच्छी है, ठीक है, तो इसलिए कोई टेंशन ना लें। चलिए अब आगे देखते हैं। ये समझ में आ गया सौ यूनिट कैसे मिली। अगर किसी पर्सन ने एक लाख रुपए लगा दिया तो एक लाख डिवाइडेड बाय दस के अकॉर्डिंग उसको दस हजार यूनिट मिल जाएगी। अब हम बात करेंगे एक साल बाद की। अब ये जो मैंने एक करोड़ रुपए लगाया है, ये वाला जो एक करोड़ रुपए लगाया है, एक साल बाद क्या ये एक करोड़ ही रहेगा? नहीं, आपकी ग्रोथ भी तो हो रही है। नेक्स्ट ईयर ये कितने हो जाएंगे? मान लो एक करोड़ से एक करोड़ बीस लाख हो गया, यूनिट कितनी रहेगी? यूनिट रहेगी दस लाख। तो एक करोड़ बीस लाख डिवाइडेड बाय दस लाख मतलब एक यूनिट आ गई बारह रुपए की। समझ में आ गया? वो जो बारह रुपए होगा उस टाइम का, मतलब after one year the twelve rupees will be became a net asset value. समझ में आ गया होगा, वो हमारी एनएवी हो जाएगा। तो आपको मैंने पूरा समझा दिया है MUTUAL FUND का कॉन्सेप्ट कि MUTUAL FUND क्या होता है, समझ में आ गया होगा। और जब फिर मैं आपको बता रहा हूं, जब कभी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ये रोल ले सकते हैं, अच्छा है ये इन्वेस्टमेंट का सोर्स, लेकिन लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए। जो मनी इन्वेस्ट करे उसको ये मत सोचना आज इन्वेस्ट किया और छह महीने में तीन महीने में विड्रॉ करके आप बहुत अच्छा अमाउंट कमा लोगे, नहीं कमा पाओगे। ये एक स्लो प्रोसेस होता है, लेकिन जितना स्लो आपको लगेगा लंबे टाइम में उतना हाइक पर जाता है ये प्रोसेस, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, MUTUAL FUND के अंदर ही देखिए MUTUAL FUND में अब क्या है हमारे पास, यहां पर देखेंगे MUTUAL FUND में एक हमने सुना है, बार बार सुनते हैं एसआईपी। एसआईपी, एसआईपी क्या होता है? देखिए MUTUAL FUND THEORY के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये थ्योरी समझा रहा हूं मैं आपको। हो सकता है मैं, मुझे पता है मैं गगन सर जितनी अच्छी थ्योरी तो नहीं समझा रहा हूंगा, लेकिन फिर भी जितनी समझ में आए वो समझ लेना। किसी को कोई डाउट हो तो मुझसे पूछे इस चैप्टर के बारे में, ठीक है। आप गगन सर से पूछना चाहे गगन सर से भी पूछ सकते हैं, मुझसे पूछना चाहे तो मुझसे पूछ ले, ये चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूं तो मेरे से पूछ सकते हैं। क्लियर है? चलिए एसआईपी, एसआईपी होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। मैं, मेरे पास तो पैसा है, मेरे पास तो पचास हजार रुपए है, मैं गया किसी कंपनी के पास और मैंने बोला जी मेरे पचास हजार रुपए इन्वेस्ट कर दो MUTUAL FUND में, एबीसी कंपनी लिमिटेड के मुझे MUTUAL FUND दे दो पचास हजार रुपए के। मैंने MUTUAL FUND ले लिए, लेकिन क्या मेरे जैसे सभी, आप सभी भी चाहेंगे कि एक बार में पचास हजार रुपए इन्वेस्ट कर दो? हम डरते हैं मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने से पहले, हमें डर लगता है। या मैं जॉब करता हूं, मेरी सैलरी ही बीस हजार रुपए महीना है, तो बीस हजार रुपए महीने में से मैं कैसे पचास हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट कर पाऊंगा एक बार में? या मैं पहले पचास हजार रुपए इकट्ठा करता रहूं उसके बाद मैं उसे इन्वेस्टमेंट करूं? ऐसा नहीं, इतना वेट भी नहीं कर सकता। तो हम क्या करते हैं, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के तहत मैं MUTUAL FUND में पैसा लगा लेता हूं। कैसे लगाता हूं समझना। मैंने क्या किया, एक दो तीन चार पांच, मैं सिर्फ पांच महीने का बता रहा हूं। मैंने जनवरी में, फेब में, मार्च में, अप्रैल में और मई में मैंने इन पांच महीने में इन्वेस्टमेंट करी। ये पांच महीने बता रहा हूं, आपने पांच साल करनी है, याद रखना। जितना लंबा टाइम जाएगा उतना अच्छा होगा। मैं सब समझाने के लिए पांच महीने बता रहा हूं। मैंने कहा जी मेरे हर महीने आप चार हजार रुपए इन्वेस्ट कर दो MUTUAL FUND में, इसे कहते हैं एसआईपी। अब पहले बार जब मैंने MUTUAL FUND परचेज किया पहले महीने, तो मेरा एक MUTUAL FUND का जो प्राइस था वो दस रुपए था, मतलब मुझे चार सौ यूनिट मिल गई, ये यूनिट्स आ गई। दूसरी बार जब मैंने इन्वेस्टमेंट किया तो मेरा MUTUAL FUND का रेट हो गया टेन रुपीज पचास पैसे, तो मेरी कुछ यूनिट आ जाएंगे, अभी बता देता हूं। जब उसके बाद क्या तो आ गया टेन रुपीज सेवेंटी फाइव पैसा, नेक्स्ट में क्या तो आ गया टेन रुपीज सिक्सटी पैसा, फिर क्या तो आ गया ग्यारह रुपए। समझ में आ गया? ये मैंने पांच बार में ऐसे ऐसे मैंने इन्वेस्टमेंट करी। तो चलिए देख लेते हैं एक बार। मैंने करी four thousand divided by ten point five, तो मेरे पास यूनिट आ गई तीन सौ अस्सी, three eighty point nine five. अगर पॉइंट में है तो आप पॉइंट में लिख ले, कोई दिक्कत नहीं है, MUTUAL FUND पॉइंट्स में भी आ सकता है क्योंकि ये एक यूनिट होती है, पॉइंट में भी हमें मिल सकती है, जरूरी नहीं है राउंड ऑफ ही हो। नेक्स्ट है चार हजार डिवाइडेड बाय ten point seven five, तो ये आ गया three seventy two point zero nine, three 22.09। समझ में आ गया? ऐसे आपने ये भी मिल जाएगी, कर लेना आप। ये जो आपके पास यूनिट आई, ये आपके पास आ गई एन ए वी, 5 की एक बार में टोटल आ जाएगा। मतलब आज आपके पास एबीसी लिमिटेड के जो MUTUAL FUND हैं वो इतनी यूनिट्स हैं। तो अब मेरे हिसाब से आपको 101% समझ में आ गया होगा कि MUTUAL FUND क्या होता है, एसआईपी क्या होती है। क्लियर है? अब टॉपिक पे आते हैं। MUTUAL FUND की थ्योरी तो मैंने आपको बहुत समझा दी है। अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं कि हमारा टॉपिक है क्या, देखेंगे। अब आपकी बुक के अकॉर्डिंग यहाँ अगर मैं बात करूँगा, ये एक कॉन्सेप्ट है हमारे पास। यहाँ पे देखें अगर हम, इसमें आपकी बुक में वैसे तो ये टॉपिक एक्स्ट्रा है, इसका MUTUAL FUND से अभी कोई मतलब नहीं होता है, फिर भी क्योंकि ये टॉपिक दे रखा है तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। याद रखना ये टॉपिक आपके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही टॉपिक है, थ्योरी में तो इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल इसका नहीं आता है या मेरे अकॉर्डिंग नहीं आएगा, फिर भी कर लो, करने में कोई बुराई नहीं है। तो मैं आपको शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले मेरे पास है तीन रेशियोज यहाँ पे दे रखी है आपकी बुक के अंदर। सबसे पहले है शार्प रेशियो। शार्प रेशियो में क्या कहते हैं, शार्प रेशियो मेजर्स क्या कहता है, हमारे पास जो भी रिटर्न होती है, जो भी रिटर्न होती है, रिटर्न जितनी मैंने रिटर्न एक्सपेक्टेड की है या जो मेरे पास रिटर्न आई है ऑन एन एवरेज, आप लोगों ने एवरेज कर लिया है सर से, मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ इसका यूज आप लोगों ने एवरेज कर लिया है। तो रिटर्न जो भी होगा आपका पोर्टफोलियो का, उसमें से माइनस कर देते हैं रिस्क फ्री रिटर्न और अपॉन में स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब क्या होता है, रिस्क। रिस्क मेरे पास जो भी होगा वो क्वेश्चन में गिवन होगा। आपको रिस्क निकालना सर ने बता दिया था, रिस्क आपको आता भी होगा, अगर नहीं भी आता है तो आप सीख लेंगे। हम आगे चलते हैं, इसमें निकालना नहीं है, इसमें गिवन होगा। तो पहला है शार्प रेशियो के अंदर सबसे पहले क्या करना होता है, return minus risk free investment upon में स्टैंडर्ड डेविएशन। समझ में आ गया? शॉर्टकट में उन्होंने ये दे रखा है, आरपी रिटर्न को बोल दिया उन्होंने रिटर्न ऑन पोर्टफोलियो, आरएफ का मतलब हो गया रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट और ये स्टैंडर्ड डेविएशन है ही, standard risk of portfolio, P मतलब पोर्टफोलियो से रिप्रेजेंट करते हैं। समझ में आ गया है पहला। इसके आगे चलते हैं अब हम। सबसे पहले मैं लिख देता हूँ आपके लिए यहाँ पर शार्प रेशियो कहते हैं इसे। ये होता है return on portfolio minus return free investment upon में standardisation of portfolio, standardisation लिखते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके बाद, इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। स-, ये फर्स्ट है, तीन मैं आपको बता रहा हूं। फर्स्ट ये है, सेकंड कॉन्सेप्ट क्या है, सेकंड कॉन्सेप्ट बताता हूं। यहां देखेंगे सेकंड कॉन्सेप्ट है मेरे पास ट्रिनॉर रेशो कहते हैं इसे, ट्रिनॉर रेशो कहते हैं। ट्रिनॉर रेशो क्या कहता है, यहां पर वो ऊपर की तो सेम है कि return portfolio minus risk free investment upon में बीटा इन्वेस्टमेंट कहते हैं। बीटा पोर्टफोलियो, बीटा पोर्टफोलियो का मतलब होता है, बीटा कहते हैं सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट को। बीटा किसे कहते हैं? सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट, कि जो भी मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा वो एक सिस्टमेटिक वे में करूंगा। ये जो मैंने आपको अभी बताया है ना, यहां पर ये जो मैंने बताया है ये वाला और ये वाला कॉन्सेप्ट बताया है कि हम अपनी इन्वेस्टमेंट को दो अलग-अलग पार्ट में करते हैं। एक करते हैं हम लोग इस रूप में और एक करते हैं इस रूप में। ये एक सिस्टम बना रखा है मेरी कंपनी ने कि जो भी इन्वेस्टमेंट होगी उसका 40% जाएगा रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट में, 60% जाएगा रिस्की इन्वेस्टमेंट में। रिस्की इन्वेस्टमेंट से हायर रिटर्न होने की एक्सपेक्टेशंस ज्यादा होती है और रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट में रिटर्न पक्का आएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट जो होगी उसमें रिटर्न जो आएगा वो कम आएगा। इसे कहते हैं सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट। ठीक है, चलिए तो यहां पर इसकी रेशियो क्या हो जाएगी जरा देखेंगे। ये है मेरे पास ट्रिनॉर रेशियो, इस रेशियो का होता है return on portfolio minus risk free investment upon में बीटा। बीटा, बीटा कहते हैं सिस्टमेटिक, बीपी बुक वाले लिखते हैं, आप भी बीपी लिख ले या सिर्फ बीटा लिख लेंगे, फर्क नहीं पड़ेगा। ये बीटा ऑफ पोर्टफोलियो होता है तो वो लिख देते हैं। ये सेकंड है। और तीसरा मेरे पास आता है, मैं आपको तीसरा भी बता देता हूं, जेनसन का। अब जरा थर्ड देखेंगे मेरे पास, ये है जेनसन का, जेनसन अल्फा कहते हैं इसे। क्या है? जेनसन मेजर्स, मेजर्स क्या कहते हैं? Jensen alpha. जेनसन अल्फा की अपनी एक थ्योरी है। जेनसन अल्फा आपने अगर अभी तक पढ़ा है सीएपीएम तो ठीक है, नहीं तो अभी के लिए एक फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं, वो जरूर याद रखना। इसे कहते हैं सीएपीएम फॉर्मूला, याद रखना। सीएपीएम क्या होता है? सीएपीएम, सीएपीएम की याद रखना, मैंने बताया सीएपीएम होता है कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। उसके लिए एक फॉर्मूला है, मैं अभी आपको फॉर्मूला लिख रहा हूं और इसे एक्सप्लेन भी कर देता हूं क्या होता है।
Third one is Jensen. Jensen ratio कह सकते हैं, जेनसन अल्फा कहते हैं हम इसे basically, Jensen alpha. Jensen alpha क्या होता है वो समझेंगे। यहां पर होता है इसका रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट, याद रखना risk free investment plus bracket return on portfolio कहेंगे या रिटर्न ऑन मार्केट कहते हैं हम इसे, return on market minus risk free investment bracket close multiply by beta. ये हमारा रेशियो होता है किस चीज का, जेनसन अल्फा का। ये तीन हमारे फॉर्मूले दे रखे हैं। ये तीन फॉर्मूले मैं आपको फिर बता दूं, MUTUAL FUND टॉपिक के अंदर ये तीन फॉर्मूले सिर्फ विनीता त्रिपाठी में है। अगर आप में से कुछ बच्चों के पास अगर आरपी रस्तोगी है तो उसके अंदर ये फॉर्मूले नहीं दे रखे हैं, आपको बुक में दे रखे हैं इसीलिए करा रहा हूं। और ऐसा नहीं है कि नहीं आएंगे, आपको अगर दे रखे हैं तो आपको इससे पहले वाला जो टॉपिक है उसके अंदर भी ये फॉर्मूले यूज हो जाते हैं और मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल है। ठीक है, अब आगे चलते हैं हम। देखिए अब इसके आगे एक ये इलस्ट्रेशन दे रखी है। पहले मैं आपको एक सबसे बेसिक सी इलस्ट्रेशन करा देता हूं। 10.1, ये इलस्ट्रेशन है 10.1, इसको देखेंगे पहले। The following information is available about two portfolio S and W, market index and risk free asset. ये हमारे को दे रखा है। इसके अंदर S ये है, W दे रखा है मुझे, एक्चुअल रिटर्न दे रखी है, बीटा दे रखा है, स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है, ऐसे W का दे रखा है। रिस्क फ्री एसेट दे रखी है 700, मार्केट इंडेक्स दे रखा है 21 एंड 18, ये दे रखा है मुझे मार्केट इंडेक्स। ठीक है, चलिए अब देखते हैं। सबसे पहले मुझे क्या निकालना है, रैंक देनी है। ध्यान से देखना, रैंक जब मैं रैंक दूंगा तो आपको बता दूंगा रैंक कैसे देते हैं। Rank the portfolio S and W on the basis of Sharpe ratio. याद रखना पहले उसने बोला है शार्प रेशियो निकालनी है मुझे।
And state whether they have outperformed और अंडर परफॉर्म्ड। अच्छा, मुझे यहाँ पर यह भी बताना है आपको आउट परफॉर्म्ड क्या होता है और अंडर परफॉर्म्ड क्या होता है। क्वेश्चन कराऊँगा उसी में बताऊँगा, एक बार में समझ आ जाएगा पक्का। द मार्केट इंडेक्स, चलिए आउट परफॉर्म तो देखा ही मार्केट इंडेक्स से जाता है, पहले जरा हम ये देख लेते हैं। यहाँ पर है इलस्ट्रेशन मेरे पास 10.1, ये पेज नंबर है मेरे पास विनीता त्रिपाठी बुक का 380, ठीक है, विनीता त्रिपाठी का 380 दे रखा है। देखते हैं, अगर मैं बात करूँगा यहाँ पर समझेंगे, मेरे को दे रखा है क्वेश्चन में एस और डब्ल्यू, रिटर्न ऑन पोर्टफोलियो दे रखा है 21 और 26, बीटा दे रखा है मुझे क्वेश्चन में 1.1 और 1.8, और अगर बात करूँ स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है अलग-अलग 20 और 35। अब मुझे क्या करना है इसके लिए वो देखते हैं। As per the question demand मुझे करना होगा शार्प रेशियो। शार्प रेशियो क्या होती है जरा देखते हैं। शार्प रेशियो होती है return on portfolio minus risk free investment upon में स्टैंडर्ड डेविएशन। अगर हम पहले वाले की बात करें तो यहाँ पर रेशियो हो जाएगी फर्स्ट केस में एस के लिए और डब्ल्यू के लिए, क्या हो जाएगी जरा वो देखेंगे। एस की हो जाएगी 21 मुझे गिवन है, 21 गिवन है। अच्छा एक चीज यहाँ पे नीचे देखेंगे, यहाँ पर मैं लिख लेता हूं, यहाँ पर रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट दे रखी है 7 और 0, 7 दे रखी है, रिस्क फ्री एक्चुअल 7 है, 7 7 मानेंगे, और 7 है, बीटा 0, अच्छा वो तो छोड़ दो, मार्केट इंडेक्स तो बात की बात है। यहाँ पे दे रखी है 7% दे रखी है रिटर्न। यहाँ पर हो गया 21 माइनस 7, अगर मैं एक बता दूँ 21 माइनस 7 डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन है पहले वाले का 20, तो कितना आंसर आ जाएगा वो लिखेंगे हम यहाँ पर। सेकंड हो जाएगा 26 माइनस 7 डिवाइडेड बाय 35, तो सेकंड आ जाएगा। तो ये मेरे पास आ गया है, अगर हम कैलकुलेटर की बात करेंगे देखेंगे Twenty one minus seven divided by twenty, तो आ गया पॉइंट सेवन आ गया एग्जैक्ट, ये आ गया पॉइंट सेवन। और सेकंड है twenty, twenty six minus seven divided by thirty five, तो आ गया पॉइंट फाइव फोर। स्टैंडर्ड डेविएशन है, बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। यहां देखेंगे, यहां देखिए, ये दे रखा है 26, ये दे रखा है 1.5, यहां दे रखा है 35, और बुक वालों ने बाय मिस्टेक कितना कर दिया है, 25 कर दिया है। या तो इसको 25 कर लो या इसको 35 कर लो। तो एक काम करते हैं, इसको 25 कर देते हैं, इसको ठीक कर दो तो इसको 25 कर लो। मैंने अपनी इसको रेक्टिफाई करके 25 कर लिया है, क्योंकि तभी मैं आपको अच्छे से बता पाऊंगा अंडर परफॉर्म्ड और ओवर परफॉर्म्ड को, इसीलिए मैंने इसको 25 कर लिया है। बुक में ठीक कर लेना आप। तो यहां पर भी 25 कर देता हूं, तभी मैं आपको बता पाऊंगा अच्छे से। यहां देखना, 26 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 25, तो आं-, आंसर आ गया 0.76। क्लियर हो गया है यहां पर। ये मेरे पास सबसे पहले क्या आ गई है, रेशियो आ गई है, जो उन्होंने बोला था शार्प रेशियो निकालने के लिए। इससे यूज करके मैंने ये निकाल दिया है। अब इसके बाद एक ना मुझे मार्केट भी दे रखी है, मार्केट, हमें मार्केट का निकालना भी जरूरी होता है, क्योंकि मार्केट से ही हम ओवर परफॉर्म्ड और अंडर परफॉर्म्ड को बता सकते हैं। तो मार्केट में कितना दे रखा है जरा वो देखेंगे आप। अगर मार्केट में देखें तो 20 दे रखा है, 1 दे रखा है और 18 दे रखा है। तो अगर मैं मार्केट परफॉर्म निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, मार्केट के लिए मेरे पास हो जाएगा, यहां पर एक बार फिर देखेंगे हम, बुक में फिर मिस्टेक दे रखी है, यहां पर देखेंगे मार्केट इंडेक्स कितना दे रखा है 20, और यहां पर इन्होंने कितना कंसीडर किया हुआ है 19। तो यहां पर ध्यान से देखना, इसको रेक्टिफाई करके कितना कर लो, 19 कर लो पहले, और फिर यहां पे देखो, यहां पर मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन कितना दे रखा है 18, यहां पर इन्होंने क्या कर दिया 16, और यहां पर फिर 18 कर दिया। तो इस 16 को भी क्या कर लो आप, 18 कर लो, ठीक है। मैं ऐसा, मैंने इसको 20 को मैंने कितना कर दिया, 19 कर दिया, क्योंकि सॉल्यूशन में 19 है इसलिए मैंने 19 कर दिया ताकि आपको सॉल्यूशन में चेंज ना हो। हम क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, क्योंकि इससे ही आपको मैं ये जो लिखा है ना अंडर परफॉर्म्ड और ओवर परफॉर्म्ड तभी बता पाऊंगा जब आपका ये आंसर इस टाइप से कुछ आएगा, वरना मैं आपको उतना क्लियर नहीं बता पाऊंगा। तो मैंने अपने अकॉर्डिंग आपके क्वेश्चन को ही मॉडिफाई कर दिया क्योंकि बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक है। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं।
तो मार्केट के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर दे रखा है मुझे 19 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 18, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा मार्केट की, तो ये है 19 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 18, तो आ गया 19 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 18, तो 0.67 आ गया है, 0.67 आ गया है मेरे हिसाब से। एक मिनट को, 19 divided by minus seven divided by 16 है, 19 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 16, तो ये यहाँ पर एक मिनट रुक जाओ यार, ये ना गड़बड़ी कर रखी है इन्होंने, हमें ठीक ही करना पड़ेगा। ये 16 ठीक लिखा है, इसको 16 करना पड़ेगा और यहाँ पर इसे भी 16 करना पड़ेगा। इसको ठीक कर लेना आप, ये वाला, ठीक है। ये 19 है, ये 16 है और इसको कितना कर दिया मैंने, 16 कर दिया, याद रखना। अब क्या होगा यहाँ पर, इसे 16 कर देंगे तो 0.75 आ जाएगा। सबसे पहले तो अगर हम बात करें रैंक की, रैंक की तो जो बड़ा सेवन, जो बड़ा होगा उसको हम 1 देते हैं, जो छोटा होगा उसको हम 2 देंगे। डिसेंडिंग ऑर्डर में रैंक दी जाती है, याद रखना। इसके बाद मुझे बताना है कि ये अंडर, ये अंडर परफॉर्म्ड है या फिर ओवर परफॉर्म्ड है। तो हमने देखना है मार्केट के सिनेरियो से। मार्केट का मेरा रेशियो कितना आया है, 0.75। अगर ये 0.75 से ज्यादा आता, जैसे ज्यादा आया हुआ है, तो ज्यादा आएगा तो हम इसे लिखते हैं आउट परफॉर्म्ड। और अगर ये मार्केट से कम आता है, ये 0.75 और ये 0.7 है, ये कम है तो इसे लिखते हैं अंडर परफॉर्म्ड। बस यही आपको बताना था, समझ में आ गया है। थोड़ा सा क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसीलिए मैंने इसको यहीं पर छोड़ रहा हूं। क्लियर हो गया होगा आपको, एक रेशियो समझ में आ गई होगी हम रेशियो करते कैसे हैं। MUTUAL FUND मैंने आपको बता दिया है, रेशियो बता दिया है कि शार्प रेशियो कैसे करते हैं। अब नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसके आगे का टॉपिक कराऊँगा। तो चलिए मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट क्लास में विद दिस सेम टॉपिक। किसी को कोई डाउट हो, कुछ पूछना चाहता हो, मुझे व्हाट्सएप करके या कॉल करके पूछ सकता है, ठीक है।